नौसैनिकों को लेकर इटली के साथ जारी विवाद में गुरुवार को भारत को बड़ी कूटनीतिक सफलता मिली, जब इटली दो नौसैनिकों को वापस भेजने पर राजी हो गया। इन नौसैनिकों पर दो भारतीय मछुआरों की हत्या के आरोप में सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा चल रहा है। इन दोनों नौसैनिकों को एक विशेष विमान के ज़रिए भारत भेजा जा रहा है और ये दोनों नौसैनिक आज भारत पहुँच जाएँगे। सुप्रीम कोर्ट ने इन्हें आज तक भारत लौटने की मोहलत दी थी। इससे पहले इटली ने अपने दोनों नौसैनिकों को भारत वापस भेजने से इनकार कर दिया था। इटली की ओर से जारी एक बयान में कहा गया है कि भारत में उनके मैरीन्स के साथ उचित व्यवहार और मौलिक अधिकारों की रक्षा की भारत की ओर से लिखित आश्वासन के बाद यह फैसला किया गया। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने मेसी मिलियनो लेटोर और सेल्वाटोर जायरोन नाम के दो मरीन्स को इटली के चुनाव में मतदान के लिए स्वदेश जाने की अनुमति दी थी। लेकिन ये शर्त लगाई थी कि वे मुकदमे का सामना करने के लिए 22 मार्च तक भारत लौट आएँगे। लेकिन दोनों नौसैनिकों के भारत से जाने के बाद इटली अपने वादे से मुकर गया, जिससे दोनों देशों के बीच रिश्तों में कड़वाहट आ गई। इटली के अपने वादे से मुकरने के बाद उच्चतम न्यायालय ने भी इस मामले पर कड़ा रुख अपनाया और इतालवी राजदूत के भारत से बाहर जाने पर रोक लगा दी। देश के तमाम राजनीतिक दलों ने भी इटली के रुख पर कड़ी प्रतिक्रिया दी। प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने कड़ा रुख अपनाते हुए इटली सरकार को आड़े हाथों लिया। उन्होंने इटली की निंदा करते हुए कहा कि इतालवी मरीन्स के मामले पर कूटनयिक बातचीत के सभी मानकों का उल्लंघन किया गया। प्रधानमंत्री ने कड़े शब्दों में कहा कि इस संबंध में इटली का रुख भारत को स्वीकार्य नहीं है और इटली के फैसले से दोनों देशों के संबंधों पर इसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। यूपीए अध्यक्ष सोनिया गांधी ने भी इस मामले पर इटली को कड़ी चेतावनी दी थी। दोनों देशों के बयानबाजी के बीच इटली ने दलील दी थी कि एक अंतर्राष्ट्रीय समुद्री लूट विरोधी अभियान के दौरान अंतर्राष्ट्रीय जल क्षेत्र में गोलियाँ चलाई गईं और इस मामले में इटली का न्यायाधिकार क्षेत्र बनता है। बहरहाल इटली सरकार के नौसैनिकों के वापस भेजने के फैसले के बाद अब सब कुछ ठीक ठाक होने की उम्मीद है। Bureau report, DD news.